दोस्तों नमस्कार, मैं हूं डॉक्टर प्रदीप प्रसन्न। आप सबका welcome है मेरे चैनल hindi ki bindi पर। आइए आज कुछ नई बात सीखते हैं नए टॉपिक के साथ में।
विद्यार्थियों, आज की वीडियो हम बना रहे हैं कक्षा-8 की hindi पुस्तक-वसंत के पाठ 12 सुदामा चरित, जिसको कवि नरोत्तम दास ने लिखा है। इस पाठ के प्रश्नों के उत्तरों को लेकर के वीडियो बना रहे हैं। पाठ से संबंधित वीडियो हम पूर्व में बना चुके हैं, जिसमें पाठ का वाचन, उसका अर्थ, उसका भाव, व्याख्या और विश्लेषण कर चुके हैं। और अब हम इस पाठ से संबंधित प्रश्नों के उत्तरों की वीडियो बना रहे हैं। तो आइए हम वीडियो प्रारंभ करते हैं। आप देख रहे हैं hindi ki bindi चैनल। पहला प्रश्न, सुदामा की दीन दशा देखकर श्री कृष्ण की क्या मनोदशा हुई, अपने शब्दों में लिखिए। <clears throat> उत्तर है, सुदामा की दीन दशा को देखकर दुख के कारण श्री कृष्ण की आंखों में अश्रुधारा बहने लगी। उन्होंने सुदामा के पैरों को धोने के लिए पानी मंगवाया, परंतु उनकी आंखों से इतने आंसू निकले कि उन्हें आंसुओं से सुदामा के पैर धुल गए। अर्थात एक मित्र के प्रति एक मित्र का कैसा प्यार होता है कि वो बहुत दिनों बाद मिले और बहुत दुखी थे, इसलिए ये सब स्थिति देख करके वो रोने लगे, उनकी आंखों से आंसू बहने लगे और आंसुओं से उनके पैर धो गए, अर्थात इतना अधिक वो रोए, व्याकुल हुए। प्रश्न नंबर 2, पानी परात को हाथ छुयो नहीं, नैनन के जल सो पग ही धोए। पंक्ति में वर्णित भाव का वर्णन अपने शब्दों में कीजिए। उत्तर है, प्रस्तुत दोहे में यह कहा गया है कि जब सुदामा दीनहीन अवस्था में कृष्ण के पास पहुँचे तो कृष्ण उन्हें देखकर व्यथित हो उठे। श्री कृष्ण ने सुदामा के आगमन पर उनके पैरों को धोने के लिए परात में पानी मंगवाया, परंतु सुदामा की दुर्दशा देखकर श्री कृष्ण को इतना कष्ट हुआ कि वे स्वयं रो पड़े और उनके आंसुओं से ही सुदामा के पैर धुल गए, अर्थात परात में लाया गया जल व्यर्थ हो गया। प्रश्न नंबर 3, चोरी की बान में हो जू प्रवीणे, उपयुक्त पंक्ति कौन किससे कह रहा है? इस कथन की पृष्ठभूमि स्पष्ट कीजिए। इस उपालंब शिकायत के पीछे कौन सी पौराणिक कथा है?
तीनों के जवाब देने हैं। उत्तर है, क का उपयुक्त पंक्ति श्री कृष्ण अपने बाल सखा सुदामा से कह रहे हैं। ख का उत्तर है, अपनी पत्नी द्वारा दिए गए चावल संकोचवश सुदामा श्री कृष्ण को भेंट स्वरूप नहीं दे पा रहे हैं, परंतु श्री कृष्ण सुदामा पर दोषारोपण करते हुए इसे चोरी कहते हैं और कहते हैं कि चोरी में तो तुम पहले से ही निपुण हो। सुदामा संकोच कर रहे थे कि ये भेंट बहुत छोटी है और मैं दूंगा तो कहीं कृष्ण को ये ना महसूस हो, ये ना एहसास हो कि चावल की एक मुट्ठी ले आए हैं और कुछ भी नहीं लाए हैं। गय का उत्तर है, बचपन में जब कृष्ण और सुदामा साथ साथ संदीपन ऋषि के आश्रम में अपनी अपनी शिक्षा ग्रहण कर रहे थे, तब एक बार जब श्री कृष्ण और सुदामा जंगल में लकड़ियां एकत्र करने जा रहे थे, गुरु माता ने उन्हें रास्ते में खाने के लिए चने दिए थे। सुदामा श्री कृष्ण को बिना बताए चोरी से चने खा लेते हैं। श्री कृष्ण उसी चोरी का उपालंभ सुदामा को देते हैं। प्रश्न नंबर चार है, द्वारका से खाली हाथ लौटते समय सुदामा मार्ग में क्या क्या सोचते जा रहे थे? वह कृष्ण के व्यवहार से क्यों खींच रहे थे? सुदामा के मन की दुविधा को अपने शब्दों में व्यक्त कीजिए, प्रकट कीजिए। उत्तर है, द्वारका से खाली हाथ लौटते समय सुदामा का मन बहुत दुखी था। वे कृष्ण द्वारा अपने प्रति किए गए व्यवहार के बारे में सोच रहे थे कि जब वे कृष्ण के पास पहुँचे तो कृष्ण ने आनंदपूर्वक उनका आतिथ्य सत्कार किया था। क्या वह सब दिखावटी था? वे कृष्ण के व्यवहार से खींच रहे थे क्योंकि उन्हें आशा थी कि श्री कृष्ण उनकी दरिद्रता दूर करने के लिए धन दौलत देकर विदा करेंगे, परंतु श्री कृष्ण ने उन्हें चोरी का उल्हाना देकर खाली हाथ ही वापस भेज दिया। प्रश्न नंबर पाँच है, अपने गांव लौटकर जब सुदामा अपनी झोंपड़ी नहीं खोज पाए तब उनके मन में क्या-क्या विचार आए? कविता के आधार पर स्पष्ट कीजिए। उत्तर है, द्वारका से लौटकर सुदामा जब अपने गांव वापस आए तो अपनी झोंपड़ी के स्थान पर बड़े-बड़े भव्य महलों को देखकर सबसे पहले तो उनका मन भ्रमित हो गया कि कहीं मैं घूम फिरकर वापस द्वारका ही तो नहीं चला आया, क्योंकि वो अपने गांव जब आते हैं तो देखते हैं यहाँ तो छप्परें थी, कच्चे मकान थे और यहाँ एकदम से भव्य महल इमारतें खड़ी हो गई, तो ये मेरा गांव नहीं हो सकता। फिर भी उन्होंने पूरा गांव छानते हुए सबसे पूछा, लेकिन उन्हें अपनी झोपड़ी नहीं मिली।
प्रश्न नंबर छः है, निर्धनता के बाद मिलने वाली संपन्नता का चित्रण कविता की अंतिम पंक्तियों में वर्णित है, उसे अपने शब्दों में लिखिए। उत्तर है, श्री कृष्ण की कृपा से निर्धन सुदामा की दरिद्रता दूर हो गई। जहाँ सुदामा की टूटी फूटी सी झोंपड़ी रहा करती थी, वहाँ अब सोने का महल खड़ा है। कहाँ पहले पैरों में पहनने के लिए चप्पल तक नहीं थी, वहाँ अब घूमने के लिए हाथी घोड़े हैं। पहले सोने के लिए केवल यह कठोर भूमि थी और अब शानदार नरम मुलायम बिस्तरों का इंतज़ाम है। कहाँ पहले खाने के लिए चावल भी नहीं मिलते थे और आज प्रभु की कृपा से खाने को मनचाही सामग्री खाद्य सामग्री उपलब्ध है, परंतु वे अच्छे नहीं लगते हैं। भाषा की बात करें तो पहला प्रश्न है, पानी परात को हाथ छुयो नहीं, नैनन के जलसों पग ही धोए। ऊपर लिखी गई पंक्ति को ध्यान से पढ़िए, इसमें बात को बहुत अधिक बढ़ा चढ़ाकर चित्रित किया गया है। जब किसी बात को इतना बढ़ा चढ़ाकर प्रस्तुत किया जाता है तो वहाँ पर अतिशयोक्ति अलंकार होता है। आप भी कविता में से एक अतिशयोक्ति अलंकार का उदाहरण छांटिए। तो उत्तर है, कई वह टूटी सी छानी हती कह कंचन के अब धाम सुहावत। यहाँ अतिशयोक्ति अलंकार है। क्यों? क्योंकि टूटी सी झोपड़ी के स्थान पर अचानक कंचन के महल का होना अतिशयोक्ति है। अतिशयोक्ति का मतलब ये होता है कि बहुत अधिक बढ़ा चढ़ाकर बात कहना, जैसे कि आंसू इतने अधिक नहीं हो सकते कि उससे किसी के पैरों को धोआ जा सके, लेकिन भाव ये है उसका कि वो इतने अधिक व्याकुल हैं कृष्ण सुदामा के विरह में, मित्र के बिछुड़ने में, मित्र के बहुत दिनों बाद आने में, या उन्होंने कष्टप्रद जो जीवन जिया, कष्ट वाला जीवन जिया, उसके कारण कि अंदर से व्यथित हैं और इतना ज़्यादा वो रोते हैं कि आंसुओं से इतना अधिक पानी आंसू टपकते हैं कि उससे वो पैर धो देते हैं। तो वो भाव को संकेत करने वाला है, लेकिन अतिशयोक्ति, अतिशयोक्ति यानी कि यानी जहाँ अति हो जाए, जिसकी कल्पना की जा, की ना जा सके, ऐसा होता नहीं हो, तो वहाँ पर अतिशयोक्ति अलंकार होता है। काव्य की सुंदरता को बढ़ाने के लिए अतिशयोक्ति या दूसरे अलंकारों का प्रयोग किया जाता है। तो विद्यार्थियों, ये थी आज की वीडियो। वीडियो यहीं पर समाप्त होती है। वीडियो आपने पूरी देखी, इसके लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। आशा करते हैं कि परीक्षा में ये वीडियो आपका सहयोग करेगी। और यदि अच्छी लगी हो वीडियो तो लाइक करें, शेयर करें, कमेंट्स करें और चैनल को सब्सक्राइब करना न भूलें। hindi ki bindi चैनल को आप सब्सक्राइब करने के साथ साथ बेल आइकॉन भी दबा लीजिए ताकि सभी प्रकार की वीडियो आप आसानी से देख सकें, आपको मिल सकें, सूचना मिल सके। और प्लेलिस्ट में जाकर आप अपनी कक्षा की या अपने विषय की वीडियो छांट करके देख सकते हैं। आपके मन में कोई सवाल, कोई जिज्ञासा, कोई प्रश्न इस वीडियो संबंधित या किसी अन्य टॉपिक संबंधित हो तो कमेंट्स के माध्यम से बताइए, हम उसका समाधान करने का प्रयास करेंगे। आज के लिए इतना ही। नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक साथ फिर मिलते हैं। तब तक के लिए शुक्रिया, नमस्कार।